हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मी एन माई किच्छन और आज मैं आफके साथ सेयर करूंगी एक बहुत हैल्दी यम्मी फिलिंग और प्रोटेन से भरपूर साइलेट रेसेपी इसके लिए मैंने एक बाउल लिया और इस बाउल में मैं एड करूंगी एक कप अंकुरित मूं जिसको मैंने घर पर ही अंकुरित किया है आदा बारी कटा हुआ टमाटर एक घाजर जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था आप इसको कट भी कर सकते हों और आदा बारी कटा हुआ प्याज आप इस रेसिपी में अपनी मन पसंद अनुसार किसी भी सबजीयों का यूज़ कर सकते हो और अब मैं इसमें डालूंगे एक बारी कटी हुई हरी मिर्च और साथी में मैं एड़ करूंगी थोड़ा सा टोफू पनीर जिसको मैंने हलका सा फ्राइ कर लिया था और अब मैं इसमें डालूंगे थोड़ा सा काला नमक या फिर एज़ पर टेस्ट थोड़ा सा चाट मसाला एक टेबल स्पून लेमन जूस और साइलेट को थोड़ा सा तीखा टेस्ट देने के लिए अब मैं इसमें एड़ करूँगी वन टेबल स्पून के करीब रैड चीली सोस इस रैसेपी में चीली सोस बिलकुली ओफ्सनल है आप चाओ तो इसको इसकी भी कर सकते हो और इसके उपर डालूँगी थोड़ा सा बारी कटा हरा धनिया थोड़ा सा बारी कटा हुआ कुकंबर और अब मैं सारी सबजियो और मुंग दाल स्प्राउट्स को अच्छे से मिक्स कर लोंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारी हैल्दी, वेट लोस और यमी साइलेट बनकर तयार है और अगर आपको साइलेट की ये इजी रैसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और सेयर और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत वोलिएगा